दोस्तों क्रिकट के मैदान पर हमें देगे बहुत से से रोमाश देखने को मिलते हैं जिने सालों बाद यह भाई भूल पाना संभव नहीं होता है। ये रोमांचक मैच हमारे दिलों में इसकदर घर कर जाते हैं, कि कई बार तो रातों में सपनों में हमें इन मैचेस के हाइलाइट्स दिखाई देती हैं। ऐसे इसली भी क्योंकि इन मैचेस में हमारे प्यारे प्यारे खिलाडियों के हाथों से बहतरी इन चौके छक्के निकलते हुए हम देखते हैं। इसलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं ऐसे ही मैच की यादें। जो कि किसी भी भारती क्रिकेट प्रेमी के लिए भूल पाना बिलकुल भी संभब नहीं है क्योंकि इस मैच में हमारे भारती शेरों ने आस्ट्रिलिया टीम के हाथों से जीट को चीन लिया। दोस्तों जम बात करने वाले एक ऐसे मैच की जो आज तक एक क्रिकेटिंग इतिहास के सबसे रोमांचक मैचेस में दर्च है। T20 सिरीज में निकाला हम जिस मैच की बात करने वाले हैं वो इस दोरे पर खेला जाने वाला आखरी मैच था। इस मैच के पहले भारते टीम T20 सिरीज को अपने नाम कर दो शूनी से आगे चल रही थी। इस मैच में भी अपना प्रदर्शन बरकरार रखने और सिरीज क्लीन स्विप करने के उदिश्य से हमारी टीम मैदान पर उतरी हुई थी। सिड्नी के इस खुपसुरत मैदान पर दर्शकों के भीड़ खचा खच भरी हुई थी। दोनों टीम इस आखरी मैच के लिए अपनी अपनी कमर कस चुकी थी। दोनों टीमों के कप्तान शेन वाटसन और महेंदर सिंग धोनी टॉस के लिए बीश मैदान पर पहुच जाते हैं। टॉस का सिक्का उचलता है और जाकर गिरता है ऑस्टिलियाई टीम के पक्ष में। टॉंस जीत का उस्टिलियाई टीम पहले बलेबाजी करने का फैसला करती है। जिसके नतीजन इस टीम के ओपनर उस्मान ख्वाज और कप्तान शेन वाटसन बलेबाजी करने के लिए पिश पर उतरते हैं। दोनों ही बलेबाजों के ओपर अपनी टीम को या आखरी मैच जितवाने और भरत को क्लीन स्विप करने से रोकने की बड़ी जिम्मेदारी थी। और जिसके नतीजन दोनों ही बलेबाजों ने अपनी टीम को सधी हुई शुरुआत दी। पर इसकों के साथ शौन मार्श के साथ मिलकर एक अर्थचत्किय साज़िदारी की। आप उस दिन दोस्तों वाट्सन के रोधर रूरूप का अंदाजा इसी बास से लगा सकते हैं कि उस दिन टीम के 197 रंस में से 124 रंस वाट्सन ने नाबाद बनाये थे जी हाँ पता नहीं कौन सा जूस पी के या आये थे जिसमें 10 चौके थे 6 छके शामिल थे। बहतरीन ऑस्टिलिया बोलिंग यूनिट के सामने भारती टीम के लिए बड़ा लक्ष बिलकुल भी आसान नहीं होने वाला था। लेकिन जिस टीम में माही जैसा कप्तान और यार उस टीम के लिए कुछ भी असंभाव नहीं होता है। मैच की सिचुशन को समझते हुए माही ने ड्रेसिंग रूम में मैच टेक्टिक्स के ओपर चर्चा की और खिलाडियों को मैच के हिसाब से बलेबाज ही करने का सुझाफ दिया। मैच की दूसी पारी में टीम टेक्टिक्स के अनुसार तयार भारती टीम के दोनों विसफोटक ओपने रोहित शर्मा और शिकर धवन जिन्हें उस्चिले टीम और मैदान दोनों ही पसंद आते हैं वो बीच मैदान पर पहुच चुके थे। जिला कर चलता कर दिया। रोहित रलतीस गिंदों पर बावन रन बनाकर पवीलियन लौट गए। इस विकेट के गिरने के साथ ही मैदान पर आये टीम इंडिया के बहतरीन बलेबास सुरेश रैना। रैना ने आते ही विराट के साथ मिलकर टीम को संभाला और लक्ष को नस्दीक ले जाने का काम किया। लेकिन एक बार फिर से कैमरन वोईस भारते टीम के बीच आ गए। कैमरन की एक गेंद विराट के स्टम सुखार कर अपने साथ ले गए। विराट टीम को एक अच्छी और मजबूत स्थिती में छोड़कर अर्थश तक बनाकर पवीलियन लौट गए। अब मैदान पर मौजूद थे टीम इंडिया के संकट मोचन, युवराश सिंग और सुरेश रैना। टीम को अभी भी जीत के लिए 31 गिंदों पर 51 रनों की सरुवत थे। इन दोनों ही बलेबाजों ने टीम को लक्षी के और नजदीक ले जाने का काम किया। लेकिन ये जीत इतनी भी आसान होने वाली नहीं थी। उस्टिलिया गिंद बास मैच को अपने पाले में जुकाने में जुट कए थे। और उनकी ये कोशिशे काम भी आने लगी थी। उन्होंने रिक्वाइड रेट को काफी उपर कर दिया था। लेकिन मैच का रुक तब पूरा बदल गया। जब उन्हीं स्टिलिया टीम के लिए उस दिन के लखी चाम शेन वाटसन एक और फिर गेंद के साथ आये। टीम इडिया को जीत के लिए 12 गेंदों पर 22 रनों की जरुवत थी। देखने में तो ये लक्ष बड़ा ही आसान लग रहा था, मगर वाटसन के आगे किसी की भी एक ना चली। रनों की जरुरत थी। वाटसन के इस 5 रनों के ओवर ने मैच का पूरा रोग बदल कर रख दिया। इवरा सिंग ने शुरुवाती मातर दो गेंदों पर 10 रन ठोग डाले थे। तीसरी गेंद पर सुरेश रहना ने समझदारी दिखाई। और युवरा से बीट हुई इस गेंद पर डिंजरेस एंट पर भाग कर एक रन ले लिया। अब टीम इंडिया को जीत के लिए 3 गेंदों पर सिर्फ 6 रनों की जरुवत थी। चौथी गेंद को रहना ने बड़ी ही आसानी से खेला और भाग कर 2 रन ले लिये। अब टीम को 2 गेंदों पर 4 रनों की जरुवत थी। सुपर हीटेड मुकाबले और T20 सुरीज को क्लीन स्विप करने के लिए किनारे पर खड़ी भारती टीम अब सिर्फ दो कदम दूर थी। मैदान पर मौझूद हर किसी का कलेजा मूं को आ रहा था। मैदान पर हो रहा शोट एक दम शान्थ हो चुका था। हर किसी की निगा इस आखरी गेंद पर टिकी हुई थी। टाई ने भागना शुरू किया और एक बहतरीन गेंद भी फेकी मगर रहना ने उसे और भी ज्यादा बहतरीन ढंक से खेलते हुए एक शांदार चौके के लिए बाउंडरी पार भेश दिया। टीम इडिया खुशी के मारे जूमने लगी। मैदान पर भारत माता की जैके नारे लगने लगए। के सामने लाया है कैसी लगी वीडियो दोस्तों कॉमेंट करके बताईएगा प्लीज वीडियो को लाइक करके शेयर कीज़ेगा और आने वाली वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके पहला आइकन प्रेस कलीचे जिससे आपसे कोई भी वीडियो मिसना